नमस्कार मैं खुर्शीत खार राजो और आप देख रहे हैं निज्टेमनेशन अब वक्त हो चला है देश परदेश की कुछ खास खबरों का सुल्तानपुर में करउंदी कला गाउं के पास यात्रियों से भरी एक बस खाई में पलड गई जिसमें दो लोग गंबीर उट से घायल हो गए आपको बता देगी कासिवी सुनात का दर्शन करने के बाद यात्री वापस आयोध्या धाम जा रहे थे सुल्तानपुर में एडियो पंचायच दूबेपूर दिनेश सिंग के खिलाब जिला विदिक सेवा प्रादिकरन के सचियों ने मुक्च विकास अदिकारी को कारवाई करने के लिए पत्र लिखा है अमेठी थाना पुलिस ने मुक्बिर की सुचना पर दुराचार और पॉसको एक्ट में फरार अभियुद अमरजीद चोहान को लाला का पुरुत तिराहे से गिरिफतार किया है अमेटी में जायज थाना पुलिस ने मुख्बिर की सूचना पर आजाद को पकड़ी रोर से ग्रिफतार किया अभियोद के कब्जे से एक तमंचा दो जिन्दा कार्थूस बरामत किया है अमेटी में जग्दीश पुलिस ने शौक कोटवाले के बाबूपूर सरया गाउ में 11,000 बिदुट लाइन की चपेट में आने से एक किसान की मौत हो गई सोचना पर पहुझे पुलिस ने शौक को खबजे मिले कर पोस्मॉर्टम के लिए भेज दिया आयोध्या के थाना केंट इलाके में 12 से लोड़ते समय युवग पर ताबर तोड फारिंग की गई जिसकी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई आपको बता दे कि मृतक विशालियाद और प्रापरटी डिलिंग के काम करता था जौनपूर में थाना किराकत पुलिस ने चेड़ खाने मामले मुवांचित अभियुग पल्लू राम को टाई बीर बाबा पुलिया के पास से ग्रिफतार का जेल भेज दिया है जौनपूर में मणियाओ थाना पुलिस ने अपारण करने वाले चार अभियुट राजू, कमलेश, चंद्रेश और राजियन को गौसाला तिरह से ग्रिफतार कर जेल बेज दिया है अभियुटों के कब्जे से 18,000 रुपए नगत बरामद हुए है जौनपूर के थाना सिक्रारा के समाजगन बाजार के पाच जौनपूर परियागराज हाईवे पर मजदूरों से भरा एक टेक्टर पलड़ गया जिसमें छे मजदूरों की ततकाल मौके पर मौत होगे दो लोग गंबी रूप से गायल हो गए बाराज में थाना फकरपूर पुलिस ने छोटे और फसानिफ को गिरिफतार के अबियों के खब्जे से 250 अलप्राजोलम टैबलेट बरामत की गई है आपको हमारी खबरें कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इन खबरों को आप यूटूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें और फेस्बुक के जरी हमसे जुर्ण पेज को लाइक करके फॉलो करना बिल्कुल न भूले नमस सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकॉन जरूर दबाएं और हां खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें